जो एक एंट्री लेवल फोन है, HD डिस्प्ले, त्रिपल केमेरा सेट अप, यूज बेटरी, मीडियाटेक चिपसेट एंड मैनी मोर, दोस्तों आज मैं OPPO A54 का अन्बोक्सिंग एंड हैंड्सवन रिव्यू पताने वाला हूं, मेरा नाम मिलेन है और आप देख रहे हैं टैक कि वह देखने के चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले और बेल आइकन को दबागर कर जिए ताकि आपको लेटेस्ट ओसम टेक अपडेट को नोटिफिक सेट, सबसे बहले मिल सेगे, जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं, तो सबसे पहले OPPO A54 के अन्बोक्सिंग स सुरू कर लेते हैं, तो यह OPPO A54 का बड़ा सब बोक्स, बोक्स के बेक में देखे, तो बैटरी, चार्जिंग, सेल्फी कैमेरा और रेम स्टोरेज इन्फरमेशन देखने को मिल जाती है, और बोक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं या तो सबसे पहले OPPO A54 फोन देखने को म बात करते हैं फोन की डिजाइन और बीड की, फोन का बेक यहां पर प्लास्टिक का दिया गया है, और जो फ्रेम है वो भी प्लास्टिक की दी गई है, बेक में टॉप लेफ्ट में देखे, तो त्रिपल केमेरा मोडिूल देखने को मिल जाता है, और बोटम में OPPO की ब्रा और पंच होल भी यहां पर जो है वो थोड़ा बड़ा देखने को मिल जाता है, फोन में प्लेस्मेंट की बात कर दो राइट में पावर बटन दिया है, जो फिंगर प्रिंट स्केनर से इंटीग्रेटेड है, लेफ में वोल्यूम रोकर और ट्रिपल स्लोट ट्रे दी गई ह यानि यहां पर दो सिम कार्ड और एक माइक्रो स्टी कार्ड एक साथ यूज़ कर पाएंगे, बोटम में 3.5 में वोडियो जेक, प्राइमरी माइक्रोफोन, टाइप C पोर्ट और स्पीकर देखने को मिल जाता है, और और फोन अच्छा है, लेकिन थोड़ा हेवी लग रहा है, ओपो A54 में डिस्प्ले की बात करें, तो 6.5 नीच की IPS LCD डिस्प्ले मिल जाती है, यहां पर AMOLED नहीं दी गई, इस रेंज में आपको AMOLED डिस्प्ले बाले फोन भी मिल जाएंगे, और जो रिजोलिशन है फोन में वो HD प्लस ही मिल जाएगा, इस प्राइस रेंज में ज अच्छी है, screen to body ratio भी ज़्यादा मिल जाता है, contrast level और color भी accurate मिलते हैं और अच्छे मिलते हैं, brightness level भी अच्छा है, sunlight में कोई प्रोब्लेम नहीं आएगा, लेकिन Netflix में HDR 10 Plus का support नहीं मिलेगा, तो इतना अच्छा multimedia experience इस phone में देखने को नहीं मिलेगा, ओपर A54 में camera की बात करे तो rear facing triple camera setup दिया गया है, जहाँ पर 13 Plus 2 Plus 2 megapixel का camera sensors दिये गया है, और front में 16 megapixel का selfie sensor दिया है, आप यहाँ पर photos और video samples देख सकते हैं और दोस्तों वीडियो की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ Full HD वीडियो ही record कर पाएंगे, 4K का यहाँ पर option नहीं मिलेगा, camera के मैं मैं अबले में OPPO A54 average करें सकते हैं OPPO A54 में performance की बात करें तो Mediatek Helio P35 Octa Core chipset देखने को मिल जाती है, जो entry-level phone में ज्यादा तर देखने को मिलती है, जो 12NM platform पे बनी हुई है जहाँ पे performance तो अच्छी ही है, इवन high-end gaming भी medium setting पे आप आराम से खेल पाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं asphalt gaming का result, जहाँ पे performance बहुत ही अच्छी मिलती है और lake देखने को भी नहीं मिलता है और PUBG भी medium setting पे खेल पाएंगे, बस यहाँ पे 90Hz दे दिया होता तो कमाल बन जाता और RAM और storage की बात करें तो यहाँ पे 4GB RAM और 64GB storage मिल जाती है और storage को आप microSD card के जरीए expand भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे microSD card का dedicate slot मिल जाता है OPPO A54 में OS की बात करें तो colorized 7.2 पे चलता है जो best है Android 10 के जो मुझे outdated लगता है क्योंकि Android 11 अभी ज्यादतर phones में देखने को मिल जाता है पता नहीं यहाँ पे क्यों update नहीं किया है तो यह बहुत ही disappointing बात कह सकते हैं इस phone के अंदर OPPO A54 में battery की बात करें तो 5000 mAh की huge battery लगी है जो average use पे एक से डेट दिन आराम से चलेगी और phone को charge करने के लिए 18 वोट का charger मिल जाता है जो phone को 0-100% charge करने में कम से कम 2 गंटे लेगा है OPPO A54 की price की बात करें तो यूरोप में phone की price 160 यूरो रखी गई है Indian rupees में convert करें तो करीब 14,000 तक होती है और specs के हिसाब से मुझे ज्यादा लगती है conclusion पर आये तो good in design, good in display, battery भी अची है लेकिन price मुझे बहुत ही ज्यादा लगी camera भी यहाँ पर average है और ultra white sensor भी नहीं दिया और OSB यहाँ पर outdated दिया है तो बहुत सारी disappointing जैसी यहाँ पर बात मिल जाती है तो यह में phone बिलकुल recommend नहीं करता हूँ इस price range में तो दोस्तो आप क्या सोचते है Oppo A54 के बारे में कौन सी price range में इंडिया में launch होना चाहिए और दोस्तो ओपो को यहाँ पर यह price के बारे में कुछ सोचना चाहिए क्यूंकि इस price range में बहुत सारे ऐसे phones है जो बहुत ही अच्छे features के साथ आते है तो दोस्तो ऐसे latest लिए अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला giveaway देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को दबा के ओल कर दी ताकि आपको latest awesome tech update की notification सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अप्लोट करते है तो दोस्तो मिल झाल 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